ओम सांती ओम शांती ओम शांती ओम शांती से जैसे भी बाबा ब्रामभा तन में आता है तुरंत हमें गीता का ज्यान मतलब गायन योग ये पूजन योग ये बनाना सुरु कर देता है तो गीता का ग्यान देना माना अपने बच्चों को गायन योगे पूजन योगे बनाने का ग्यान देना शुरू कर देता है इसमें ही तुम्हें पुरुसार्थ करना है उत्तम पुरुसर्था देवता बनने का पुरुसार्थ करना हम लोगों को देवता का मतलब होता है देने का संसकार जितना आप सोचेंगे कि हम बिना दिये पाले तो नहीं पापाएंगे देने का संसकार देवी बनना माना देने का संसकार चाहे वो तन हो, मन हो, धन हो, समय हो, स्वान कुछ भी देना पड़े लेकिन किसी के सुख के लिए किसी के कल्यान अर्थ अगर हम देते हैं तो वास्तों में अपना कल्यान करते हैं तो यही उत्तम बनने का निशानी है न अगर आप किसी की सेवा करते हैं तो उसके नजर में आप महान बन जाते कि आप बहुत अच्छा हैं तो यही हुआ पूरु सोत्तम बनने की निसानी प्रस्न है किस एक बात का सदा ध्यान रहे तो बेड़ा पार हो जाएगा कौन सी एक बात का ध्यान रखना है उत्तर है सदा सदा ध्यान रहे कि हमें इस वरिये संग में रहना इस वरिये संग में रहेंगे तो बेड़ा पार हो जाएगा अगर भगवान के संग में रहे तो बाबा कहता है इस वरिये संग में रहना हमेशा भगवान क्या करा उस पे ध्यान देना है अगर संग दोस में आए संसे पड़ा तो विसे सागर में डूब जाओगे क्या होता है कि अगर संग दोस में दुनिया वाले इधा उधर जा रहे हैं के संग में आ जाते हैं तो हम बोटे हैं विषय सागर में डूब जाते हैं विषय सागर माना विषय क्या होता है विसय विकार हो पाप हरो देवा बोलते है तो विसय क्या होता है कि विसय हां विसय माना कि किसी की सरीर को देखे तो बहुत सुनदा सरीर है ऐसा ही मेरा भी शरीर होना चाहिए फिर या किसी के घर को देख लिए तो बोले कितना सुन्दर इसका घर है मेरा भी घर है ऐसा होना चाहिए उसका पती देख लिए उसका पती बहुत सुन्दर है कमाने वाला है उसका बेटा का जॉब लग गया है मतलब बहुत सारा भी सै जिसमें लोग क सबस्क्राइब थी और से बाद विकारों में डूबने लगते हैं तो हमें बाबा कहता है बेरा हुआ सागर में डूब जाएगा ये ग्यान सुनना है, ओम शान्ति, भगवानु वाच, बच्चे जानते हैं कि बाप वही राज योग सिखला रहा है, राज योग मतलब अपने उपर राजी करना सिखला रहा है, पांच जार वर्स पहले भी ऐसे ही समझाएं थे बाबा, बच्चों को मालूम है, दुनिया को तो मालूम नहीं है, तो फिर पुछना चाहिए कि गीता का भगवान कब आया है, जो आप बोलते हैं गीता का भगवान आया, अभी तो इतना सारा दुख है, तो अभी आना घर घर में लड़ाई है, फिर आना चाहिए उस समय तो फिर भी दिखाये थे ना कि पांड़ों में बहुत प्यार था, या कौरों सो भाई थे आपस में नहीं लड़े, कौरों आपस में लड़ते थे उसमें, सो भाई थे, लेकिन एक दुसरे से प्यार था, हाँ कौरों पा आए गुआ और भगवान आए तो भगवान जी कहते हैं भगवान जो कहते हैं मैं राज योग सिखला कर तुमको राजाओं का राजा बनाता हूं वो गीता एपिसोड कब चला गीता का ग्यान दीए तो यह पूछना चाहिए सबसे यह बात कोई भी नहीं जानता कि कब आये थ युद्ध से पहले और गीता का ग्यान पूरा दिया गया 24 गंटे में दे दिया गया तो नहीं यहाँ पर 100 साल का होता है और 100 साल में गीता का ग्यान हम बच्चों को देकर फिर तयार किया जाता है एक अर्जुन की जाने से राधानी कैसे स्थापन हो जाएगा यहाँ पर हर एक अर्जुन है बस नाम एक के द्वारत बताये गया है कि हाँ अर्जुन को ग्यान दिया गया तो यहाँ पर ग्यान अर्जन करने वाले को अर्जुन कहा गया है तो हम सब अर्जुन है तो कल्यू का आंत और सत्यू के आधी के बीच का जो समय होता वो संगम यूग होता है आधी सनातन देवी देटा धरम की स्थापना करते हैं तो जरूर वो संगम ही होगा दोनों मिलता है तो उसे संगम यूग कहा जाता है तो आदी सनातन देवी देता धरम की स्थापना करते हैं और संगम पर ही करते हैं इसी समय करते हैं जैसे बोलते हैं न कि भगवान यूगे यूगे आया तो यूगे यूगे आकर क्या किया कि आया और यूगी यूगी में भी एक यूग में कितनी सारे अवतार दिखा देते हैं तो बाबा उसमें नहीं आता है बाबा कहता है कि जब कल्यूक कांत सत्यू कादी होता है तब मैं आता हूँ और गीता का ग्यान देकर फिर से लायक बनाता हूँ प्रिद उन्हेंट संगं थे गहा अपिर के अफ़ीर एौट जा पहर थिंग त तो पुरू सुतम संगमुग को अम्हें है ये। 4 साल में एक दिन बढ़ जाता है ये तो एक महीना बढ़ जाता है फरवरी में एक दिन बढ़ जाता है और उसमें एक महीना बढ़ जाता है उसको sufficient mass वर्ष कहा जाता है प्रंतु बेचारों को पता नहीं यह संगम युग का पर्तीक दिखाय गिया है संगम युग का ही परतीक दिखाय गिया कि जब चार युग बीटते हैं तो सो साल का एक युग इक्स्ट्रा बढ़ जाता है तो मीठे मीठे बच्चों को मालूम हो गया है उत्तम पुरुश बनाने के लिए दर्थाक मनुष्य को उत्तम देवता बनाने के लिए स्वेम बाप आकर पढ़ा रहे हैं तो मनुष्य में उत्तम ये देवी देवताओं में भी कौन थे उत्तम से उत्तम कौन थे लक्षमी नारायन इसलिए गायन होता ना कि नर ऐसी करनी करे नारायन बने नारी ऐसी करनी करे कि लक्षमी बने कभी नहीं चर्चा होता है कि सीता राम बने बोला जाता है कि नर करनी करे तो राम बने और सीता बने नहीं वो त्रेता वाले राम सीता की बात यहां हो रही है तो वो नहीं बनने के लिए बाबा कहता है तो बाबा कहता है मनुसी को देवता बनाया इस संगम यूग पर देवताएं जरूर सत्यूग में ही होते हैं बाकी सब है कल यूग में तुम जानते हो हम संगम यूगी ब्राह्मन बने अभी हम लोग संगम्यूग ब्रह्मभा की संतान बने हैं यह पक्का पक्का याद रखना नहीं तो अपना कुल कभी किसको भूलता नहीं बोलेगा अभी पूछेंगे आप किस कास्ट के हैं तो तुरंत हम बता देंगे हाँ हाँ मेरा ये कास्ट है लेकिन यहाँ पर हम लोगों का कौन सा कास्ट हो गया भी हम सब का कौन सा कास्ट हो गया तो क्या बोलेंगे किस कास्ट के हैं हम लोग ब्रहामन कास्ट के हैं डारेट ब्रह्मभा मुख वनसावली कुख वनसावली ब्रहामन नहीं यहां ब्रह्म्भा मुखवंसा वली ब्राह्मन है प्रन्तु यहां माया भुला देती है माया भुला देती है ना कहीं भी बोलते हैं तो हम यह काष्ट के हैं तुरंत बोल देते हैं तो हम ब्राह्मन कुल के हैं तो फिर देवता बन जाएंगे अगर आप यहां के काश्च को बताएगे तो फिर आप क्या बन जाएगे सुद्र बन जाएगे तो अगर यह याद रहे तो बहुत खुसी रहे कि हम ब्रह्मा की संतान ब्राह्मन बने हैं तुम बचचे हो राज योग सीखते हो, तुम पढ़ते हो राज योग समझाते हो, फिर अब भगवान गीता का ज्यान सुना रहे हैं, और भारत का प्राचेन योग भी सिखा रहे हैं, हम मनुषय से देवता बन रहे हैं, बने नहीं हैं, अभी ऐसा Such Is ने सबने में आकांcidos दे क्या होता है कि काम करने में नहीं हम काम नहीं करेंगे वो काम करेंगी निया कृए बाप ने नहीं कि यहां पर लोग क्यूएर तो बना है पवितरिता की बात पर कितनी अरग्यों होती है बहस बादी होता है न पवित्रता पर यहां पर लोग क्यों विरोध करते ब्रम्भा कुमारी ग्यान तो बहुत अच्छा है लेकिन विरोध होता है पवित्रता हो लेकर मनुस्यों के लिए तो विकार जैसे खजाना है विकार जैसे उनके लिए खजाना है उसी से सब कुछ मिल रहा है दुखी हो रहे हैं फिर भी विकार जैसे उनके लिए खजाना है लोकिक बाप से यही वर्सा मिला हुआ है न तो क्या करेंगे आज मा बाप क्या करा साधी कर दे रहा बाबा की बच्चे बाबा की बच्चे बन साधी करना है आप साधी कर दें लेकिन आप यह बोलिए बच्ची चाहे ना चाहे आप उली नहीं चाहे आप इस थीरता से रहें तो पहले-पहले बाप का वर्षा मिलता है साधी बरबादी करा देते हैं और बेहत का बाप कहते काम महासत्रों तो जरूर काम को जीतने से ही जगत जीत बनोगे आपके अंदर कोई कामना नहीं रहना चाहिए यह कामना आज बोलते बेटा का साधी किये बेटा का अगर में बहु आई तो बोलते जगडा का घर हो गया है तो यह क्या है इसलिए बाबा गाम पर जीत पाती है हम हर वात में टाइम तो लगता है ना मुख्य बाद बаччी यही लिखते हैं ओ लोग 빠t इसका करी कि अगर करेंगे अगर उनका एको एमसा को ड् Tigers को बढदके रखेंगे मत परहो वह हमें को छोड़・बाव तो क्या करेंगे भाग जाएगा किसी को लेके तो हम क्या को लेंगे मत करो ठीक है तुम्हारा इच्छा बाबा को सौब दी बाबा आपका बच्छा है इसका पाठ वो निवह गाना हम कौन होते हैं लेकिन हम संकल क्यों चलाए साधी होगा मेरी बहु आएगी मेर पांध हम क्यों ही सब सोच लेगे तो बाप का फर्माने काम को जीतने से तुम जगत जीत बनोगे किसी से कोई आस नहीं रखेंगे तो दों आस पूरा होगा और जब आस रखेंगे ना तो और ही निरास होँगे तो ऐसे ने कि जगत जेत बन चेंड़ है क्या होता है कि जब सुख्ष का दिना आ जाता है बाबा अपप allora शब कुछ अंहले गिला ना टा यह क्या है बहानाफा द्याहना है तो हमेश्व और जादा याद करना है दुख ने याद करें शुख आ गया सुख्ष में और याद करना है तुर्फ जगत्जीट लक्ष्मी नारायाhur इसको कायता संकोन्य निर्विकारी पहले बनो द्यसनि द्युताईं को सब निर्विकारी कहते हैं जिस्से तुम राम करी कहते हो किस राम राज माना आत्मा का राज है स्त्य whether the death plane कर दो होगा राम adequate मरता क्या मरता है और ऩो निर्विकारी दुनिया उसको और यह विश chilling कारी आप पवित्र ग्रिहस्थ आस्रपम कैसे हो सकता है आप पवित्र ग्रिह स्थ आश्रम बन सकता है कि आप बाबा नी समझाए तुम पवित्र ग्रिहस्त आस्रम के थे अभी नहीं हो अब तो 84 जनम लेते लेते अब पवित्र बन गए हो 84 जनमों की कहानी बाबा सुना रहा है नई दुनिया जरूर ऐसी वाइसलिस होनी चाहिए नीर विकार आज देखिए कि राह चलते बलातकार हो रहा है लड़ चलता का सागर वही यह स्थापन करते हैं lands काराज भी जरूराणा नाम यह राम राज और रावन राज जब आत्मा का राजिश्तक मांना आशे राज्यत यहारमराराइन जो मंदिरों में बैठाते लक्ष मिनारायन को वह दैवी राजाने के निसानी हैं तुम बच्चे प्रभात फेरी आदि निकालते हो प्रभात सभेरे को ही कहा जाता है तो उसी समय फेरी निकालते उस समय मनुष्य स्वोई रहते इसलिए थोड़ा देरी से निकालते अब अम्रित बेले लेकिन सारे मनुस्य तो नहीं देख पाएंगे क्या निकाल इसलिए थोड़ा देव से निकालते न कलस यात्रा बाबा का प्रदर्शनी भी अच्छा अच्छी तब हो जब वहां सेंटर भी तभी तो कर सकते ना प्रदर्शनी अच्छा से समझा सकते हैं जहां आकर समझे काम महासत्रू है इस पर जीत पाने से तुम जगत जीत बनते हो तो काम विगार महासत्रू है जो इस पर जीत पा लिया तो पवित्रता का जो सकती है ना उससे समस्याएं क्या होता है समाप्त होना सुरू हो जाता है तो लक्षमी नारण का चितर साथ में जरूर ह कर दो ना चाहिए जोती जाना है तो यह चीद्र और से ही कभी चीद्र ट्रक में जैसे देवीयों को निकालते हैं ऐसे 2-3 सजार इसम लगता है बाबा कहता है जैसे ट्रक में बठा के निकालते हैं लक्ष राम नौमिय समय निकालते हैं न पोर्सेशन तो उसी तरह बाबा बोलता है न चारो तरह पोष्ट लगा दो सिवसंकर का महान अंतर लक्ष मिनारान हमारा लक्ष है फिर सीड़ी का स्वास्ति का ये सब का लगा के और परचार करना है दिन परती दिन चीत्रों की व्रिद्धी तो होती जा रही है तुम्हारा ज्यान भी व्रिद्धी को पाता जाएगा समझाने का तरीका सब का लगलग हो रहा न तो बच्चों की भी व्रिद्धी हो रही है अब बच्चे भी बढ़ रहे हैं उसमें साहोकार सब क्या है एक जैसे आते हैं स्वी बाबा का भंधारा भरता जाता है अगर हर एक बाबा के तन थोड़ा थोड़ा अंस भी डालना शुरू कर देता है तो बाबा का तो भंधारा भर पूर हो जाता है बड़ा बड़ा कारे कैसे होता है बाबा ब्रह्मा कुमारी जब क अगर बन जाता है तो उनको यहां रिटर्ण में कितना मिलता है बाबा फिर उनको रिटर्ण में कितना देता है जो देने वाला संस्कार आता है तो सो गुना मिलता है जब हम कुछ डांग करते हैं उसका सो गुना रिटर्न फिक्स हो जाता है तो तब बाब कहते हैं मीठे मीठे बच्चो तुम हो पदमा पती बनने वाले सो भी एक दो जनम के लिए नहीं 21 जनमों के लिए बनने वाले हो तुम जगत का मालिक बन जाओगे 21 पीड़ी के लिए मैं खुद डारेक्ट आया हूं तुमको देने के लिए बोतिन भगवान अर्थ देते हैं कुछ भी तनमंधन जो कुछ है सब कुछ है तेरा तेरा तुझको अर्पन क्या लागे मेरा भक्ति में गाते थे लेकिन भगवान को डारेक्ट नहीं देते थे भगवान वहां पर मंदिरों में देते थे किसी न किसी को देते थे यहां पर भंडार में डालने का मतलब होता है स्वी बाबा का भंडारा में डालना माना डारेक्ट भगवान को देना तो तुम्हारे लिए हथेली पर बहिस्त लाया, स्वर्ग हथेली पर बाबा लेकर आएं, जैसे बच्चा पैदा होता है तो बाप का वर्सा उसकी हथेली पर ही आ गया, अब करोड़ पती का बच्चा पैदा होगा तो उसको थोड़ी बोलेंगे रोड़ पती हो गया, वो जन संसकार भरना होगा अपने अनदर कि कैसे हम इसको संव्हालने के लायnity बने तो संसकार क्या है देनेका संसकार जितना हम संसकार सब को सुख देने का बनाएंगे भग्रा के दो संपत्ति को पहले हम लोगों को सम्हालना तो आप ही को पड़ेगा बेहत का बाप भी कहते हैं तुम जो मेरे बनते हो स्वर्ग की बासा ही तुम्हारे लिए देता हूं 21 पीड़ी के लिए क्योंकि तुम काल पर भी जीत पा लेती हो इसलिए बाप को महा काल कहते हैं काल पर भी जीत माना मृत्यू पर जीत प कर देते हैं ना बोलते हैं लेकिन आप मिलतियों से डर अब देखे पहले कहीं अकेले जाते थी क्या कर लेगा लोग अकेले कहीं कुछ ना कर ले अगर अगर सुनसान जगा बहने भूत रात में भी अगर आधी रात को भी कोई बोले आने मेरे साथ है और आपको एकदम सेफटी से घर ले आएगा भल भूत को भी देखेंगे लेकिन कुछ भी नहीं करेगा क्योंकि बाब क्या है भूतों का नात है वो कुछ होनी ने देगा तो वो महाकाल है मृत्यों पर भी जीत पा रहे हैं हम बच्चे महाकाल कोई मारने वाला न दीर तो अब टाइम पर ही छूटेगा सब का आगे पीछे नहीं तो समझते भगवान ने यमदूत भेजा भेज कर मंगवा लिया कि जा उसको ले करा हूँ रसी बास कर उसको ले दिया यह सब नाटक बनाए गया ऐसा कुछ भी नहीं होता है ऐसी कोई बात नहीं यह सब भक पहारी लोग महाकाल को बहुत मानते हैं महाकाल के मंदिर भी है न ऐसे जंडिया लगा देते हैं तो बाब बैठ बच्चों को समझाते हैं यह भी समझते हो यह राइट बात है समझते हैं कि बाबा ये बात सही बोल रहा है बाबा को महाकाल क्यों कहा गया है क्यों मंदिर में जाते हैं ऐसा मंदिर क्यों बनाये गया है कोई कारण बता सकता है कि महाकाल क्यों है क्या मारता है वो हम लोगों को तो सुख का सागर कैसे हुआ वो मारता नहीं है, ये दुख की दुनिया से निकाल कर ले जाता हूँ अपने घर, क्योंकि हर एक बच्चा जोता है कि मुझे सांती चाहिए, हमें सुख चाहिए तो बाप को याद करने से जनम जनमांतर के विक्रम पहले विनास होते हैं, बाप को याद करना है तो विक्रम विनास होगा, तो फिर उसका प्रचार करना चाहिए, क्या प्रचार की बाबा आया हुआ है, आप आओ, आप उनसे मिलो, देखो क्या मिलता है, ये प्रचार करना च भी बहुत महत्व बताई गया है लोग पानी का इसनान करने जाती हैं तो कुछ अंस प्राप्ति हो जाता है लेकिन यहां ग्यान इसनान करने से यहां मन सूध होता है अब जिस दिन से सब्सक्राइब दिन नहीं नहाई और एक दिन कोई छोटा बच्चे का ही देखिएगा पाल दोकर उस दिन वह पच्चे जादा सोता है सोता है कि नहीं उसको रिलाक्स फिल होता है तो उसी तरह यहां भी ग्यान इसनान बहुत दिन तक हम बेचैनी में रहे इधर की बाते उधर जब ग्यान सुनते ना तो एक दम लगता मन सांथ हो जाता है तो वही नींद आने ग्यान इसनान से नीद आता है लेकिन इस नीद को भी अब जीतना है यह ऐसा नहीं कि ग्यान सुने समय सोगा है तो फिर भी तो और ही भागे खराब हो जाएगा ना तो अब तुम बच्चों को यह जान अम्रित 5,000 वर्स के बाद मिल रहा है कितना नसा रहना चाहिए कि यह नग्यान मिल रहा है वास्तों में इसको अम्रित नाम नहीं है वास्तों में इसका अम्रित नाम नहीं यह पढ़ाई है अम्रित कोई पीने की चीज होती है तो यह पीने की चीज नहीं यह इसको धारन करने की चीज है तो यह सब भक्तिमार के नाम है अम्रित नाम सुनका चि ग्यान देखी जाकर उसका ग्यान सुनिए बहुत अच्छा ग्यान है लेकिन वह आत्मीं के सिती में नहीं लाएंगा दूसरा वह देविदिक था नहीं बनाएगा तीसरा देसर टिस तो मुकति दHAM कोई अच्छा ग्यान दे रहा चलो सुनकर मन सांथ हो गिया तो भगवान का कोई ऐसा सजा हुआ रूप तो है नहीं जो लोग देखिया और आकरसित हो जाएं यहां पर यहां तो इदम साधरन तन के द्वारा बाबा मुख का धार लेता है और इसलिए लोग मुण जाते नहीं देखो वो बहुत अच्छा सुना रहा वो बहुत अच्छा सुना रहा देखते हैं कितना सजा सजा है रहता है कोई भी तो यह भी यह तो बाप इसमें आकर पढ़ाते हैं पढ़ाकर आत्माओं को आप समान बनाते हैं खुद लक्षमी नारायन थोड़े ही है जो आप समान बनाएंगे बाबा कहता है कि खुद लक्षमी नारायन थोड़े ही है जो आप समान बनाते हैं जो बोलते हैं बाबा मैं तुमको बाप समान बनाता हूँ तो बाप क्या है एक तो नीराकार है तो नीराकार बनाता है कि मैं आत्मा हूं तो तुम भी आत्मा हूं उसके बाद एक बाप है प्रजा पिता बाप तो उनके समान बनाता है कि देखो वो लक्षमी नारान बनने जा रहे हो लोग तुमको भी वैसा बनना है आत्मा पढ़ती है उनको आप समान नौलेज़ फूल बनाते हैं ऐसे नहीं कि बनाती है उन्होंने श्रीकृष्णी को दिखा दिया भगवान उबाद कैसे पढ़ाएंगे सथ्यूग में पतित कोई है क्या कोई पतित होगा जिसको पढ़ाएंगे पढ़ाएंगे उसको अब डॉक्टर की सभा हूं और डॉक्टर ही डॉक्टर को पढ़ाना सुरू करे तो पढ़ेगा कोई तो वैसे ही वहां लक्ष मिनारान का राजेवां हर बाला क्रिष्णी कनयासा हर राधासी बाला है तो वहां पर पढ़ाएगा कौन किसको सब तो उसी पोस्ट पर हाँ नंबर वार भल होंगे तो तो श्रीख्रीष्णी तो होता है इसे सत्य होको में थिर कभी स्रीष्णी को तुम नहीं देखो है एक scenario के दूसरे जना में दाणगा लेख दूसरे बार राने कि रहता है रहता है वह र अंट जो एकधम न्यूं का होता है तो उसी तरह जो करक्षाऑ प्रिश्ने का चेहरा है वो दूसरे जनम उसका चेहर हो जाता है तो ड्रामा में हर एक की पुनर जनम का चित्र बिल्कुल न्यारा होता है कुद्रत का ड्रामा बना हुआ है बनी बनाई बन रही अब कुछ बननी नहीं सारा चित्र बना हुआ है कौन का ऐसा सरीर लेगा बाप भी कहते तुम हू बहू इस फीचर से इसी कपड़े में कल्प कल्प तुम ही पढ़ती आयो हू बहू रिपीट होता है ना आत्मा एक सरी छोड़ फिर दूसरा वही सरीर लेती है तो कल्प पहले लिया था द्रामा में कुछ भी फर्क नहीं पढ़ सकता है वह होती हद की बाते या है बेहत की बाते बाबा कहता ना कि ड्रामा में कुछ भी फर्क नहीं पढ़ता जो एक बार सरीर लिये तो फिर भूम कर जबाएंगे तो फिर वो सरीर लेना पड़ेगा अभी जैसे यहां बैठे हुए तो यही सरीर हर कल्प के 5000 साल बाद ऐसा ही बैठेगी लेकिन याद तो है नहीं जैसे अभी याद नहीं है तो बस पहली बार निभा रहे यह सोचिए और हमें पाट अच्छी से अच्छा निभाना है जो बेहत के बाद के सिवार कोई नहीं समझा सकता है इसमें कोई संसे नहीं आना चाहिए संसे लास्ट बेना बाबा कहता ना कि बच्चे जितना भी लोग भाग ले उधर का ग्यान अच्छा उधर का गया लास्ट में सब फिल हो जाएगी इतना गारेंटी कौन देगा कि आएंगे यहीं पर कोई बोल सकता है कोई सादू भी नहीं बोलेगा लेकिन यहां बाबा रोज रोज मुर्ली बोलता है इसलिए आज ब्रह्मा कुमारिया निश्चिंद रहती है कि आना ही है जाएगा कहां तो निश्चे गुद्धी हो तो कोई संसय नहीं आ जाता संग लग है तो संसय आ जाता है और संग लगा तो संसय आ जाता है इस वरी संग चलता चले तो पार हो जाओगे अगर हमेशा भगवान के संग में रहे तो आप पार हो जाएंगे विशैविकारों से संग तोड़ा विशैसागर में डूब जाओगे एक तरफ छिरसागर दूसरी भागवान कि तरब जाना है, घ्यान अम्रित कि नहीं दे सकती है, यह श्वरूप है, बाप पवित्रता का सागर, भलवो देता हैं सत्यूक त्रेता हैं, प्रंतु सदयों के लिए धो पवित्र नहीं हों और दुन्या का कोई भी मनुष्य नहीं दे सकता है सद गती मतलब सथी पर चलना सथी पर चलना यह शक्त को देश्रमाOb यह रास्ता तो तुम सद्गती में जाते हो ये बाते ही नहीं होती बाहर में अब तुम बच्चे सम्मुख बैटे हो समझ रहे हो तुम भी सी बाबा से पढ़का टीचर बने हो बाबा से पढ़े हैं तो हम लोग भी पढ़ा रहे हैं नहीं पढ़ेते तो हम लोग भी दुखी थे तो बाबा देखे चार उत्रप से घुमा रहा है कि आप किसके पास आते हो वो दिख रहा है कि आपको लेकिन वो नहीं दिखते विभी वही है उसको याद करना है हां वो आते हैं इनके तन में आते हैं इसलिए कहते बाप दादा के पास जाते हैं तो यह बाबा उनका रत है कोई गोड़े गाड़ी का रथ नहीं होता, सरी रूपी रथ में आते हैं बाबा, जिस पर सवारी वो करते हैं, उनको घरत गोड़ा आसो भी कहते हैं, इस पर एक कता है न, दक्ष प्रजापती पिता ने यग रचा उसमें घोड़े को स्वाहा किया गया, लेकिन घोड़ा क्या है, ये सरी रूपी गोड़ा, मन रूपी गोड़ा, इसको स्वाहा किया जा रहा है, कहानी तो लिख दिये, प्रन्तो ऐसा कुछ भी नहीं है, स्वी भगवानु आज मैं तब आता हूँ, जब भारत में अती धर्म की गलानी होती है, गीतावादी भल कहते, यदा यदा ही धर्म से धर्मों ग्लानी घवते भारते, तो भारत में गलानी होई, कब होई, अभी गलानी नहीं हो रहे है, आज हर घर में लड़ा। उन दा है, प्रन्तों अर्थ नहीं समझते, तुम्हारा ये बहुत छोटा सा जढ़, इसको तुफान भी लगते है, नया जढ़ा है न。 फिर कितना छोटा होता है तो इतने अनेग धर्मों के बीच एक आदिशनातन देवी देवता धर्म की सैप्लिंग लगाते हैं कितनी मेहनत है और उको मेहनत नहीं लगती है वह उपर से आए अपना जाड़तुरत तयार कर ले तेले कि यहां मेहनत लगता है क्योंकि एक दू समय के इनलबी नहीं हम लोगों को 2- ucz traffic करना है तो यहां तो सत्यू ठीटा में आने वाले आएंगे उनों को आत्माईं बैट पढती हैं उनों की आत्माईं आकर पढती जू पतीत हो गए हैं उनको पावन देवता बनाने के लिए बाप पढ़ाते गीता भी गीता तो बहुत पढ पुर के सकता सब्सक्राइव की गीटा के आगे जल रखकर पढ़ते हैं गीता के बाद पढ़ते हैं 122oses 13 system पुर्षे में पीत्रों का भियुद्धार होगा इसी रही पित्रों को याद करते हैं जल रख 2009 के गीता का बहुत इस दसी चौट था प्रह्मा बाबा, दादा लेखराज। कम बड़ा भक्त था क्या रमायनादी सब कुछ पढ़ते थे दादा लेखराज। इनको बहुत थे पहले परहते थे अब नहीं अब कहते हैं बीती कुछ हो नहीं अब बीती बातों को याद नहीं दो एक आता है दो तो om county में स्थापना विनास और और लाधानी का साथ शातकार कर आख played Vinias सब कुछ भूल गया ना ब्रह्मा बाबा को नसा होता था कि हम तो नारायन बनेंगे लेकिन वहां पर सारे लोग वही बनेंगे लक्षमी नारायन सीताराम सब बनेंगे तो उस कोश्ट को तुम भी हासिल करो बोलो मैं भी कृष्ण बनूँगा तो पता नहीं बाबा क्या क्या समझाते रते थे तो तुम बच्चे जानते हो बाबा की प्रवेस्ता कैसे हुई या बाते मनुसे नहीं जानते ब्रम्भा विष्णू संकर का नाम तो लेते है ना फ्रन्तो इन तीनों से भी भगवान किसमे प्रवेस करते हैं अर्थ नहीं समझते ब्रमभा विष्णू संकर किसमें प्रवेश की ए ? तो बुस आ धा नुग के तन्न नाम देते हैं, अब वह तो देवता है, वह कैसे पढ़ाएगा बाबा खुद बतलाते मैं इन में प्रवेश करता हूं इसलिए सिखलाया दिखाया ना कि बरंभा द्वारा नई सिष्टि की स्थापना होती है। वह पालना और विनास मतलब विश्णु द्वारा पालना और संकर द्वारा विनास यह बड़ी समझने की बात है भगवान उबाच मैं तुमको राजयोग सिखलाता हूं यह भगवान कब आया जो राजयोग सिखलाया और रजाइप दिलाया यह भी अभी तुम समझते हूं हम बच्चे समझते बाहर वाले नहीं समझेंगे यह 84 जन्मो का राज भी समझाया है पुजे पुजारी का भी भेट समझाया है पुजे कौन बनते भगवान बनता है ना भगवान हमेशा पुजे है पुजे कौन बनता अभी हम लोग पुजे बन रहे हैं पुजारी भी हम लोग बनते बनने का सब्द जो आता है ना वो हमारे से जुड़ता है और शीवावा तो एवर पूजे है तो विश्व में सांती का राजी इन लक्षमी नारण का था जो सारी दुनिया चाहती है कि अब फिर से लक्षमी नारण का राजी हो जब लक्षमी नारण का राजी था तो उस समय सब सांती धाम में थे अब हम स्रीमत पर कार देवी देता धरम वालों को टच होगा कि अच्छा लग रहा ग्यान सुनना चाहिए भारत की बात है जो इसकूल के होगे वो निकल रहे हैं और निकलते रहेंगे चिंता नहीं करना है कि कौन बच्चा आएगा नहीं आएगा जो आएगा इसकूल का होगा वो निकल जाएगा तो तुम निकले न वैसे भी प्रजा बनती चाहेगी भावा कितना क्लियर करा कि तुम निकले न जो अच्छा पढ़ते वो फिर उच्छा पध भी पाएंगे जो अच्छा से पढ़ रहे हैं तो मुख्य बात ग्यान और योग किये जितना आप योग यूथ होकर ग्यान सु अब ग्यान नहीं रहेगा तो आपका योग कभी उससे लग जाएगा कभी उससे लग जाएगा पहचान होना चाहिए कि मैं कौन मेरा कौन तब तो योग लगाएंगे तो फिर पावर हाउस के साथ योग चाहिए योग से विक्रम बिनास होंगे ये वर हेल्दी वेल्दी जाओगे अच्छा मीठे मीठे सीखी लजे बच्चो प्रती मात पिता बाब दादा का याद प्यार गुड मॉर्निंग रुखानी बाग की रुखानी बच्चों को नमस्ते हम रुखानी बच्चों की रुखानी मात पिता बाब दादा को याद प्यार गुड मॉर्निंग सारे जो बीत गई उसका चिंतन नहीं करना जो अब किया करना उसे बाबा पढ़ा रहे हैं। पहले वाला ज्यान सार भून ऐक बाप से सुनना है और अपने ब्राह्मन कुल को सदा याद रिठना है कि см किसको के हैं ? ब्रह्मा द्वारा बने हैं ब्रह्मन कुल के हैं। पूरा निश्य बुद्धि होकर आयना कि कौन पढ़ा रा भगवान पढ़ा रहा है किसी विबात में संसाने उठाना ए ऐसे कैसे हो गिया ये ऐसे कैसे हो गिया हमारी समझ में नहीं आ रहा तो क्या बाद गलत हो गिया नहीं तो इस्वरी संग और पढ़ाई कभी भी छोड़ना नहीं है वर्दान है आजका रूहानी मासुक की आकर्षन में रूहानी मासुक कौन है सी बाबा उसकी आकर्षन में आकर्षित होकर मेहन से मुक्त होने वाली रूहानी आसिक बनो मासुक अपने खोई वी आसिक को देखकर खुस होता है ना तो रूहानी आकर्सन से आकर्सित हो अपने सची मासुक को जान लिया पा लिया यह थार्त ठीक आने पर पहुच गए जब ऐसे आसिक आत्माएं इस मुहबत की लकीर के अंदर पहुचती है तो अनेक प्रकार की मेहन से छूड़ जाती जो मेहनत करते कैसे ठीक होगा कब ठीक होगा जब हमारा प्रिये सी बाबा मिल गया पहचान मिल गया अब उससे बड़ा समस्या थोड़ी है समस्या तो ठीक होना ही है तो क्योंकि यहां ग्यान का सागर के इसने की लहरे आती है सब्ती की लहरे आती है सदा के लिए रिफ्रेस कर देती है में यह मनुरंजन का विशेश स्थान भी बन जाता है मनुरंजन किस लिए चाहते लोग मन की सांते के लिए ही चाहते हैं तो यहां मनुरंजन बाबा ज्यान के द्वारा कराता है सत्यूग में ले जाता है कभी कभी वहां परमधाम ले जाता है तो मिलने का स्थान आप आशिकों के लिए मासुक ने बना दिया, मिलने का स्थान कहां है, माउं टाबू, मधुबन, चारू तरफ की आत्मा है जिससे ऑनलैन मिलते हैं, और माउं टाबू में जाकर मिल लेते हैं, बाबा कहता है, माउं टाबू में क्या है, मधुबन में सम्म जिससे नहीं सोच रहे कि मिल पाएंगे और वहाँ पढ़ जाते तो मिल लेते हैं तो स्थान बना दिया है बाबा ने इक नामी और एक नामी वाले बने बहुत सुन्दर है यह स्लोगन एक आंतवासी मतलब एक कियात में ठहरने के लिए एक नामी और किसी को याद नहीं करना क किवल एक स्थी बाबा को याद करना दूसरा एकोनामी वाले बनो एकोनामी बहुत सारा चीज होता है संकल्पों में एकोनामी कम से कम संकल्प चुलाना आप देखिए कि पानी है ना तो पानी मेरा क्या जाता है पानी बहार है बहार है एक बहार है एक बहार जुडती है तो ब्रवादी को ब्रवादी तो उसका फिण फल मिलता है अगर आप गलत करेंगे तो गलतीज़ तॉ इसलिए ऊक्त मुझाओ एकली को datoleis available technology η langeka stupid Но एक वह संकल्पों श्मंत का होphon Im यह प्रकिर्टी का हो समय का हो बहुत सारा चीज है जिसमें आपको एकोनॉमी बरतना होगा यह नहीं कि जैसे मन तैसे खतम कर दे नहीं तो इसको बहुत क्लियर समझना पड़ेगा ओम शांति